Hey everyone, welcome back to the channel. आज के इस वीडियो में हम डांसेस देखने वाले हैं। आर्ट एंड कल्चर का इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें हम क्लासिकल डांस और फोक डांस दोनों ही कवर करने वाले हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे डांस का बैकग्राउंड भारत में कहाँ डांस के बारे में देखने को मिलता है। सबसे पहले लिटरेरी सोर्स देखा जाए तो भरत मुनि के द्वारा नाट्यशास्त्र लिखी गई थी। इसमें हमें डांस के बारे में चीज़ें देखने को मिलती हैं। संस्कृत स्क्रिप्चर है ये और ये लिखा गया था in between 200 BCE and second century AD। Natyashastra के अकॉर्डिंग टू बेसिक फॉर्म्स होती हैं, एक है लास्य और दूसरा है तांडव। लास्य फॉर्म जो है ये फीमेल फेमिनिटी को दर्शाता है जिसमें भाव, रस और अभिनय होते हैं। और तांडव को देखें तो ये मैस्कुलिनिटी को दिखाता है जिसमें male aspects of dance for rhythm मौजूद होते हैं। अब इसके बाद एक और लिटरेरी सोर्स देखें जो इम्पोर्टेंट है, ये है अभिनय दर्पण। अभिनय क्या होता है? टू एक्सप्रेस। दर्पण मतलब शीशे को, मिरर को बोलते हैं। नंदिकेश्वर के द्वारा ये लिखा गया था। संस्कृत संस्कृत का ट्रिटाइज है ये भी, और ये बेसिकली पोएट्री फॉर्म में लिखा गया है। पोएम्स के थ्रू इसमें क्लासिकल डांस के एक्सप्रेशंस वगैरह को बहुत डिटेल में बताया गया है। तो इसके अकॉर्डिंग तीन बेसिक एलिमेंट्स क्लासिकल डांस के बताए गए हैं। ये है नृत्य, नाट्य और नृत्य। नृत्य क्या है? ये बेसिक डांस स्टेप है जिसे रिदमिकली परफॉर्म किया जाता है, लेकिन इसमें कोई भी एक्सप्रेशन या मूड को शो नहीं किया जाता। मतलब फेशियल एक्सप्रेशन से लेस जो डांस फॉर्म है, डांस स्टेप्स हैं, उसको बोलते हैं नृत्य। अब नाट्य क्या है? नाट्य मतलब नाटक। तो इसके अंदर ड्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन होता है और क्लासिकल डांस में जो भी स्टोरी शो की जाती है उस स्टोरी को इलेबोरेट किया जाता है ड्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन के तौर पर। ठीक है, फिर है नृत्य। नृत्य क्या होता है? डांस होता है। तो नृत्य और नाट्य इन दोनों का मिला जुला रूप जो है ये नृत्य बनकर आ जाता है। नृत्य refers to the sentiment and the emotions evoked through dance. ठीक है, ये हो गई अभिनय दर्पण की बात। आगे वेदास की बात करें तो इसमें डांस के बारे में क्या क्या चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। तो पाथ्य, पाथ्य का मतलब होता है वर्ड्स, शब्द। ये जो शब्द है ऋग्वेद से लिया गया है। अभिनय जेस्चर जिसको बोलते हैं, ये अभिनय यजुर्वेद में ये वर्ड हमें देखने को मिलता है। गीत, गीत क्या है? म्यूजिक है, सामवेद में ये देखने को मिलते हैं। और रस, रस यानी कि इमोशंस, ये अथर्ववेद में हमें देखने को मिलता है। अर्लियर एविडेंस में अगर देखा जाए तो हड़प्पन सिविलाइजेशन में हम ब्रॉन्ज डांसिंग गर्ल का स्टैचू देखते हैं, वो हमें देखने को मिलता है जहाँ से डांस के एविडेंस हमें मिलते हैं। भीमबेटका केव्स, अजंता और एलोरा केव्स, यहाँ पर भी डांस के एविडेंसेस हमें देखने को मिलते हैं। अब इंडियन डांस फॉर्म में अलग अलग मुद्रास जो इन्वॉल्व होती हैं उनके बारे में देखा जाए तो ये मुद्रा है क्या? तो मुद्रा के यूज़ के थ्रू मूड्स और एक्सप्रेशन को दर्शाया जाता है। जैसे देखते हैं हाथ के अलग अलग मुद्राएं होती हैं, इनसे अलग अलग मूड्स और अलग अलग एक्सप्रेशन शो किए जाते हैं हैंड जेस्चर्स के ज़रिए और बॉडी पोस्चर के ज़रिए भी। तो इसमें हम देखते हैं तो 108 फंडामेंटल मुद्राज होती हैं और 9 रस होते हैं। ठीक है, ये हो गई बेसिक चीज़ें। अब क्लासिकल डांस की बात करें तो भारत में संगीत नाट्य अकेडमी के अकॉर्डिंग आठ क्लासिकल डांसेस हैं। इनमें पहला है भरतनाट्यम, तमिलनाडु का क्लासिकल डांस है ये और ओल्डेस्ट है। जितने भी क्लासिकल डांस फॉर्म्स हैं हमारे यहाँ पर आठ, उनमें ओल्डेस्ट है भरतनाट्यम। भरतनाट्यम का नाम जो है कहाँ से डिराइव होता है, तो भरत मुनि जो थे, भरत मुनि के नाम का भरत और नाट्यम मतलब डांस, तमिल में डांस को कहते हैं नाट्यम, तो यहीं से ये अपना शब्द डिराइव करता है। अब इसमें एक वर्ड आता है सदीर। सदीर क्या है? सोलो डांस परफॉर्मेंस है टेम्पल डांसर्स या फिर देवदासीज की, जिसे दशियट्टम के नाम से भी जानते हैं, दशियट्टम भी बोलते हैं। देवदासीज का सिस्टम आपको पता होगा, साउथ इंडिया में मंदिरों में देवदासीज होती थी, वो डांस वगैरह और रिचुअल्स परफॉर्म करती थी, तो उन्हीं के द्वारा सोलो डांस परफॉर्मेंस की जाती थी भरतनाट्यम की, जिसे दशियट्टम या फिर सदीर के नाम से जानते हैं। अब फेमस प्रोपोनेंट है भरतनाट्यम की रुक्मिणी देवी अरुंडेल, इनका नाम कई बार आपने सुना होगा, तो ये याद रखिएगा। अगर देखा जाए कि इस डांस फॉर्म को रिवाइव किसने किया है, इसमें ई कृष्णा अय्यर, इनका मेन रोल है। एक प्रोमिनेंट फ्रीडम फाइटर थे और साथ में इस डांस फॉर्म को रिवाइव करने में भी इनका एक बड़ा रोल है। फीचर्स देखे जाएँ भरतनाट्यम के तो क्या-क्या होते हैं। पहला है अलारिप्पू, इसमें रिदमिक सिलेबस पर फोकस किया जाता है। फिर जटीश्वरम है, नृत्य नृत्य कंपोनेंट इसके अंदर होता है जिसमें एक्सप्रेशन नहीं होते। नृत्य हमने देखा ना, नृत्य, नाट्य और नृत्य, तो नृत्य के अंदर डांस फॉर्म होते हैं, डांस स्टेप्स होते हैं, एक्सप्रेशन लेस होता है वो। इसे भरतनाट्यम में जटीश्वरम कहते हैं। फिर शब्दम क्या है, dramatic element with expressed words. Varnam क्या होता है, combination combination of dance and emotions, सारी परफॉर्मेंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है ये। फिर पदम होता है, पदम क्या है, मास्टरी ओवर द अभिनय, expressions of the spiritual message. Javali क्या है, शॉर्ट लव्स लिरिक्स होते हैं। थिल्लाना कंक्लूडिंग स्टेज होता है किसी भी परफॉर्मेंस का। तो अभी देखिए इन सब का मतलब नहीं पूछा जाएगा, लेकिन ये सारे शब्द याद रखिएगा ताकि आपको पता हो कि भरतनाट्यम से जुड़े हुए ही हैं ये वर्ड। आलारिप्पू, जटीश्वरम, शब्दम, वर्णम, पदम, जवाली और थिल्लाना। कभी पूछा जाए ये शब्द कौन से डांस फॉर्म से संबंधित है तो आपको पता होना चाहिए। भरतनाट्यम को तंजौर नाट्यम के नाम से भी जाना जाता है। और एक चीज़ याद रखिएगा, हमने देखा था ना दो नाट्यशास्त्र के दो एलिमेंट होते हैं, तांडव और लास्य, तो इसमें भरतनाट्यम में दोनों ही एलिमेंट हमें देखने को मिलते हैं। इसमें दोनों पर ही इक्वल एम्फेसिस दिया हुआ होता है, फेमिनिन और मैस्कुलिन दोनों ही फॉर्म्स को दर्शाया जाता है। प्रिंसिपल मुद्रा कौन सी है भरतनाट्यम की? यह है कटक मुक्त हस्त। इसमें घुटने जो हैं मोस्टली मोस्टली मुड़े हुए होते हैं, नीज आर मोस्टली बेंट.
It is characterised by Ekacharya Lasyam style. Famous proponent हैं इसके यामिनी कृष्णमूर्ति, लक्ष्मी विश्वनाथन, पद्मा सुब्रमण्यम, मृणालिनी साराभाई, मल्लिका साराभाई, सोनल मानसिंह एट्सेट्रा। और ये सारे नाम इंपॉर्टेंट है तो याद रखिएगा। नेक्स्ट डांस फॉर्म आता है कुचिपुड़ी, क्लासिकल डांस फॉर्म है ये आंध्र प्रदेश का। आंध्र प्रदेश में एक गांव के नाम पर इसका नाम पड़ा है। आंध्र प्रदेश के कृष्णा डिस्ट्रिक्ट में ये गांव है, इसी के नाम पर इस डांस का नाम दिया गया है। वैष्णविज्म से इन्फ्लुएंस है, इसमें भागवत पुराण की स्टोरीज़ को डिपिक्ट किया जाता है और यही इसका सेंट्रल थीम बन गया है। डांसर्स जो भी इसको परफॉर्म करते हैं उन्हें भगवतालूस के नाम से जानते हैं क्योंकि भागवत पुराण की स्टोरीज़ पर एम्फेसिस होता है। लेकिन मोस्टली ओवरऑल देखा जाए तो इस, इस डांस फॉर्म की थीम सेक्युलर ही रहती है। इसमें कर्नाटिक म्यूज़िक पर परफॉर्म किया जाता है, वायलिन और मृदंगम ये फेमस इंस्ट्रूमेंट हैं जो इसमें इस्तेमाल होते हैं। Yakshagana was the generic name given to it. ठीक है, तो अगर पूछा जाए यक्षगान किसका जेनेरिक नेम है, ये कुचिपुड़ी को ही यक्षगान के नाम से भी जानते हैं। फिर सिद्धेंद्र योगी, इन्होंने कुचिपुड़ी स्टाइल ऑफ यक्षगान को क्रिएट किया था सेवनटीन्थ सेंचुरी में। इस डांस फॉर्म को रिवाइव करने में हाथ है बाल सरस्वती और रागिनी देवी का, तो इनके नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और ट्वेंटियथ सेंचुरी में न्यू प्रैक्टिसेस में लक्ष्मी नारायण शास्त्री इसको, इस डांस फॉर्म को लेकर आए थे। अब इसमें फीचर्स देखे जाएँ तो ये ग्रुप में परफॉर्म किया जाता है कुचिपुड़ी, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। इस तरह थाली के ऊपर परफॉर्म किया जाता है पैर रखकर, इसे तरंगम कहते हैं या फिर तारा डांस कहते हैं। ठीक है, ब्रास की प्लेट के ऊपर पैर रखकर ये परफॉर्म करते हैं, इसे तरंगम के नाम से जाना जाता है। There is a predominance of shringar rasa, श्रृंगार रस का प्री डोमिनेंस होता है इसमें। लास्य और तांडव दोनों ही एलिमेंट्स इंपॉर्टेंट है इसमें भी। फिर इसके कुछ शब्द देखें तो मंडूक शब्दम, ये क्या है, स्टोरी ऑफ फ्रॉग, ये काफ़ी इसमें फेमस है। तरंगम हमने देख लिया, इस तरह की ब्रास की थाली के ऊपर पैर रखकर डांस करना। जलचित्र नृत्यम, इसमें फ्लोर पर पिक्चर ड्रॉ की जाती है डांस करते हुए। फेमस प्रोपोनेंट हैं इसके राधा रेड्डी, राजा रेड्डी, भावना रेड्डी, यामिनी कृष्णमूर्ति, ये कुचिपुड़ी में भी हैं, भरतनाट्यम में भी हैं, और इंद्राणी रहमान। तो ये सारी चीज़ें हो गई कुचिपुड़ी के बारे में। नेक्स्ट आते हैं कथकली पर। कथकली केरला का क्लासिकल डांस फॉर्म है। इसमें स्टोरीज़ को इंडियन एपिक्स से लिया जाता है, जिसमें डांस, म्यूजिक, एक्टिंग सब कुछ शामिल होता है। और इसमें जैसे आप यहाँ भी देख रहे हैं ना, बहुत सारे कलर्स यूज़ किए जाते हैं फेस पर, और ये जो फेशियल कलर्स हैं ये अलग-अलग मेंटल स्टेजेस को दिखाते हैं, जैसे कि गुस्से को शो करते हैं, खुशी को शो करते हैं, इविलनेस को शो करते हैं। तो इन अलग-अलग कलर्स का मतलब अलग-अलग होता है। ऑल मेल ग्रुप परफॉर्मेंस है ये, इसमें महिलाएं नहीं होती, मेल ग्रुप परफॉर्मेंस है ये। और रामायण और महाभारत के एपिसोड्स इसमें नरेट किए जाते हैं, उन्हीं पर ये डांस परफॉर्म किया जाता है एक्टिंग के साथ में। नाइनटीन थर्टीज़ में इसे रिवाइव किया गया by the famous Malayali poet V N Menon under the patronage of Mukund Raja. अब फीचर्स इसके देखे जाएँ तो हमने कलर्स की बात की, जैसे यहाँ पर green, yellow, black, red, white, इस तरह के कलर्स हैं अलग-अलग। तो इनका मतलब क्या होता है, ग्रीन जो है इंडिकेट करता है नोबिलिटी, डिविनिटी और वर्च्यू को। रेड कलर इंडिकेट करता है रॉयल्टी को ब्लैक कलर यूज़ किया जाता है to indicate evil and wickedness. Yellow colour is for saints and women. फिर उसके बाद रेड जो है इविल कलर, इविल को दिखाता है। वाइट बियर्ड देखी थी ना ऊपर, उसमें ये हायर कॉन्शियसनेस और डिविनिटी को शो करता है। कथकली सॉन्ग्स के लिए जो लैंग्वेज यूज की जाती है ये है मनी प्रबलम, ये मलयालम और संस्कृत दोनों लैंग्वेज का एक मिक्सचर है। नाइन इंपॉर्टेंट फेशियल एक्सप्रेशंस होते हैं इसमें जिन्हें नवरस कहा जाता है। नेक्स्ट आते हैं मोहिनी अट्टम पर। ये केरल, ये भी केरला का क्लासिकल डांस फॉर्म है, सोलो डांस फॉर्म है ये मोहिनी अट्टम या फिर डांस ऑफ मोहिनी। मोहिनी कौन थी? लॉर्ड विष्णु का जो एक अवतार था मोहिनी, उसी पर इसका नाम मोहिनी अट्टम पड़ा है। Mohini Attam is mentioned in the literature Vyavahar Mala. इसको मजंगलम नारायणा नमपुत्री इनके द्वारा 1709 में लिखा गया था व्यवहार माला को, और इसमें मोहिनी अट्टम को मेंशन किया गया है। Famous Malayali poet V N Menon के द्वारा इसको रिवाइव किया गया अलोन विद कल्याणी अम्मा। इस ये जो डांस फॉर्म, ये जो डांस फॉर्म है इसमें थम्पिंग ऑफ फुट स्टेप नहीं होती, इसका एब्सेंस होता है। फुटवर्क जो होता है वो बहुत जेंटल होता है, ठीक है। लास्य एस्पेक्ट, लास्य में क्या है? ब्यूटी, ग्रेस, इसका डोमिनेंट होता है। तांडव और लास्य दोनों को बराबर एम्फेसिस नहीं दिया जो, दिया जाता है। लास्य का डोमिनेंट देखने को मिलता है मोहिनी अट्टम में, जो फेमिनिटी को ज़्यादा दर्शाए। अब कौन से इंस्ट्रूमेंट इस, इसमें इस्तेमाल होते हैं? ये है इडक्का, सिम्बल्स और वीणा, इन पर ये परफॉर्म किया जाता है। अटवकुल या फिर अटवुज is the collection of forty basic dance movements. Famous proponents इसके हैं सुनंदा नायर, कला मंडलम, क्षेमवती, माधुरी अम्मा और जयप्रभा मेनन एट्सेट्रा। अब आगे आते हैं ओडिसी की बात करते हैं। ये ओडिशा का क्लासिकल डांस है। लॉर्ड विष्णु से रिलेटेड स्टोरीज इसमें डिपिक्ट की जाती हैं और बॉडी पोस्चर जो है ना त्रिभंग इसमें यूज़ किया जाता है ज़्यादा, त्रिभंग। इसका मतलब है the body is deflected at the neck, torso and knees. और इसके अलावा एक और पोस्चर है चौक, इसमें भी बॉडी जो है डिफ्लेक्ट की जाती है at the neck, torso and knees. ये दो प्राइमरी पोस्चर्स हैं ओडिशी डांस स्टाइल में। स्क्वायर की शेप में बनाता हुआ बॉडी पोस्चर लिया जाता है, जिससे आप ये पोस्चर देख रहे हैं। ये ओडिशी डांस फॉर्म की एक विशेषता है। नेक्स्ट है मणिपुरी। मणिपुर मणिपुरी मणिपुर का एक क्लासिकल डांस है। मणिपुर में एक फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है लाई हरोवा। इसी फेस्टिवल से इस डांस फॉर्म का ओरिजिन देखने को मिलता है। फिफ्टींथ सेंचुरी में वैष्णविज्म में इसकी जड़ें देखने को मिलती हैं और इस डांस फॉर्म की सेंट्रल थीम है कृष्णा। फीमेल्स के द्वारा इसको जनरली परफॉर्म किया जाता है। It is associated with rituals and traditional festivals and about Shiva and Parvati as well as other gods and goddess who created the cosmos. इसमें डांस किया जाता है इन सभी से संबंधित, लेकिन मेन थीम कौन है? कृष्णा है। फीचर्स देखा जाए इसका, इस डांस फॉर्म के features devotion and not sensuality. Tandav और लास्य दोनों पर ही एम्फेसिस इसमें दिया जाता है। रास लीला दिखाई जाती है राधा कृष्णा की लव स्टोरीज को। थांगटा और संकीर्तन जो है ये मणिपुरी डांस फॉर्म से ही इन्फ्लुएंस्ड हैं। फेमस प्रोपोनेंट है मणिपुरी के Jhaveri sisters, Narayana, Suvarna, Ranjana and Darshana, Guru Bipin Singh etcetera. Next आता है सत्रिया। सत्रिया असम का डांस फॉर्म है, क्लासिकल डांस फॉर्म है। शंकर देव जो कि एक वैष्णव सेंट थे और असम के रिफॉर्मर थे, उनके द्वारा सत्रिया डांस फॉर्म की शुरुआत की गई थी फिफ्टीन सेंचुरी एडी में as a means of spreading the Vaishnava faith. Vaishnava monasteries जो होते हैं उन्हें सत्राज के नाम से जानते हैं और इसमें मेल ग्रुप या फिर मेल मॉन्क्स जो होते हैं उन्हें भोकोत के नाम से जानते हैं। इंस्ट्रूमेंट इसमें यूज़ किया जाता है खोल यानी कि ड्रम, सिम्बल्स यानी कि मंजीरा और फ्लूट। मेल और फीमेल दोनों के द्वारा ही परफॉर्म किया जाता है। मेल्स के लिए धोती और पगड़ी, टर्बन ये इस्तेमाल की जाती है। फीमेल्स इसमें घोरी और चादर इनको, इनका इस्तेमाल करते हैं। ये जो ड्रेस देख रहे हैं ना, इसी की बात हो रही है। ये है सत्रिया डांस फॉर्म का एक, एक झलक उसकी। अब कथक की बात करें तो उत्तर प्रदेश या फिर मेनली नॉर्थ इंडिया का क्लासिकल डांस फॉर्म है ये। ब्रजभूमि की रासलीला से ओरिजिनेट होता है। Kathak was revived by Lady Leela Sokhe in the twentieth century. Kathak शब्द जो है कथा से लिया गया है, which refers to a story. अलग अलग घरानाज में ये डेवलपमेंट इसकी हुई है कथक डांस के फीचर्स की। अब कई सारे घराना कौन से हैं, लखनऊ घराना, घराना है, जयपुर घराना है, बनारस घराना है। तो अलग अलग घरानाज में हमें इसकी डेवलपमेंट देखने को मिली है। लखनऊ में under the reign of Nawab Wajid Ali Khan इसको संरक्षण मिला इस डांस फॉर्म को, इसको बढ़ावा दिया गया। जयपुर घराने में देखें तो Bhanuji, it emphasised fluency, speed and long rhythmic patterns. मतलब थोड़ा थोड़ा हर एक घराने में अंतर देखने को मिलता है। रायगढ़, रायगढ़ घराने में देखें तो रा, राजा चक्रधर सिंह के पैट्रोनेज में इसको संरक्षण मिला। बनारस घराने में फ्लोर वर्क पर ज़्यादा एम्फेसिस दिया गया है और इसके अलावा सिमेट्री पर बहुत एम्फेसिस दिया गया है। जुगलबंदी मेन अट्रैक्शन है इसका, इस डांस फॉर्म का, जिसके ज़रिए एक प्ले को शो किया जाता है between the dancer and table player. फिर इसमें एक और चीज़ है गत भाव, ये डांस है विदाउट एनी म्यूजिक और चैंटिंग। कथक डांस अकम्पनीड है विद ध्रुपद म्यूजिक, ठीक है, इससे जुड़ा हुआ है ये। फेमस प्रोपोनेंट्स हैं इसके बिरजू महाराज, लच्छू महाराज, सितारा देवी, दमयंती जोशी एट्सेट्रा। बिरजू महाराज के द्वारा एक इंस्टी एक इंस्टीट्यूशन को स्टेब्लिश किया गया जिसका नाम है कलाश्रम। अब एक फैक्ट ये भी याद रखिएगा, संगीत नाटक अकेडमी के अकॉर्डिंग आठ क्लासिकल डांस फॉर्म है, जबकि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा नौ classical dance forms in recognise किए गए हैं, इंक्लूडिंग छऊ डांस। ठीक है, छऊ को भी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने क्लासिकल डांस फॉर्म में शामिल किया हुआ है। अब आगे बात करें फोक डांस की। फोक डांसेस को पर्टिकुलरली किसी कंट्री या फिर रीजन में लोगों के जीवन को डिपिक्ट करने के लिए, किस तरह से वो रहते हैं, किस तरह से वो अपने रिचुअल्स फॉलो करते हैं, इन सारी चीज़ों को डिपिक्ट करने के लिए फोक डांसेस को इंडिविजुअल्स के द्वारा क्रिएट किया जाता है। ईच स्टेट और region has its unique folk dance traditions which are based on local legends and folklore. It's an interesting mix of composite art.
अब यहाँ फोक डांसेस को देखें, सबसे पहले छऊ आता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म है, इसलिए याद रखिएगा इसको। ये उड़ीसा, वेस्ट बंगाल और झारखंड तीनों ही स्टेट्स में परफॉर्म किया जाता है। इसमें महाभारत, रामायण और पुराण इनकी मिथिकल स्टोरीज़ को नरेट किया जाता है। छऊ डांस जो है ये ओरिजिनेट हुआ है छाया शब्द से। छाया मतलब क्या होता है? शेडो, तो उसी से ये ओरिजिनेट इसका देखने को मिलता है। तीन मेन स्टाइल्स हैं छऊ डांस के। एक है सरायकेला छऊ, झारखंड में ये परफॉर्म होता है, मयूरभंज छऊ उड़ीसा में और पुरुलिया छऊ वेस्ट बंगाल में परफॉर्म किया जाता है। एक तरह का मास्क डांस है that tells mythological stories via ferocious martial moves. इसमें मयूरभंज छऊ जो है जिसको उड़ीसा में परफॉर्म किया जाता है, इसमें मास्क नहीं पहनते आर्टिस्ट, ठीक है। Chhau was inscribed in the representative list of intangible cultural heritage of humanity by UNESCO in 2010, ये वाला फैक्ट याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करें कालबेलिया का। राजस्थान का ये डांस फॉर्म है, राजस्थानी ट्राइब है कालबेलिया नाम है जिसका। इसमें महिलाएं जो हैं ब्लैक स्कर्ट्स पहनती हैं, जैसे ये देख रहे हैं आप, और सांप की तरह मूवमेंट इसमें किए जाते हैं डांस में। मेन इंस्ट्रूमेंट के तौर पर बीन का इस्तेमाल होता है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के तौर पर। बीन आप लोगों को पता होगा, मूवीज़ में देखा होगा आपने। बीन के अलावा पुंगी और खंजरी नाम का एक इंस्ट्रूमेंट होता है, इनका भी इस्तेमाल इस डांस फॉर्म में किया जाता है। ये सारे इंस्ट्रूमेंट वो इंस्ट्रूमेंट हैं जिन्हें स्नेक्स को कैप्चर करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इसीलिए कालबेलिया डांस फॉर्म जो है इस ट्राइब के द्वारा परफॉर्म किया जाता है। ये ट्राइब इस काम में ही बेसिकली इन्वॉल्व रहती है, ठीक है। अब ये कालबेलिया जो है 2010 में इसको यूनेस्को की list of intangible cultural heritage में इंक्लूड किया गया था। फिर आता है मुदियेट्टू, ये केरला का एक फोक डांस है, केरला रिचुअल थिएटर परफॉर्मेंस है ये, और इसमें गॉडेस काली का जो दारिका के साथ जो स्ट्रगल रहता है, दोनों के बीच में जो लड़ाई होती है, उसको शो किया जाता है। इसे भी 2010 में यूनेस्को की list of intangible cultural heritage में शामिल किया जा चुका है। फिर गरबा आता है, गुजरात का ये फोक डांस है, नवरात्रि के टाइम पर इसको परफॉर्म किया जाता है। Garba Garba actually refers to a garbhadeep, a holed earthenware pot in which a lamp is lit and ladies dance around it in a circle with rhythmic clapping. ठीक है, देखा ही होगा, हम सभी ने देखा ही है। फिर डांडिया रास जो है ये भी गुजरात का है, इसमें पॉलिश्ड स्टिक्स का यूज़ किया जाता है, डांडिया जिनको कहते हैं, उसके ज़रिए डांस फॉर्म परफॉर्म किया जाता है। इसमें दुर्गा और महिषासुर के बीच में जो बैटल होती है उसको डिपिक्ट किया जाता है इस डांस फॉर्म में। फिर नेक्स्ट आता है तरंग मेल, गोवा का है, गोवन फोक डांस है that celebrates the region's youthfulness. Dussehra और होली के टाइम पर इसे परफॉर्म किया जाता है। रेनबो लाइक आउटफिट्स इसमें पहने जाते हैं, मल्टी कलर्ड बैनर्स इस्तेमाल किए जाते हैं एंड स्ट्रीमर्स इस्तेमाल किए जाते हैं। तरंग मेल है गोवा का। घूमर या फिर गनगौर ये राजस्थान के हैं, ट्रेडिशनल राजस्थानी फोक डांस है और लेडीज़ के द्वारा और मेनली भील ट्राइब की लेडीज़ के द्वारा ये परफॉर्म किया जाता है। घाघरा पहन के लेडीज़ इसमें परफॉर्म करती हैं, ये पिक्चर में देख रहे हैं आप लोग।
फिर आता है पाइका, ये ओडिशा का है, ये मार्शल फोक डांस है जो ओडिशा के सदर्न रीजन में पॉपुलर है। Paika is a long spear type. इसमें डांसर्स के पास वुडन स्पेयर्स और शील्ड्स होते हैं और एक तरह का मार्शल आर्ट भी है, फोक डांस भी है। फिर जाट जाटिन बिहार का है, बिहार के नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में ये फेमस है, पर्टिकुलरली इन मिथिला। इसमें मैरिड कपल का सेंसिटिव लव और डिस्प्यूट शो किया जाता है जाट जाटिन में। फिर डांडा जात्रा उड़ीसा का फोक डांस है। It's a one of a kind combination of dance, drama and music. Shiva myths and legends, the overall message is social harmony and brotherhood. Danda Jatra Odisha का। फिर बिहू कहा गया असम का है। ग्रुप परफॉर्मेंस है जिसमें मेल और फीमेल दोनों ही पार्टिसिपेट करते हैं। इस तरह का देख रहे हैं, ट्रेडिशनल कॉस्ट्यूम पहनकर इसमें परफॉर्म किया जाता है। थांगटा मणिपुर का है, ये भी मार्शल आर्ट फॉर्म है मणिपुर का और फोक डांस भी है। थांग का मतलब होता है स्वॉर्ड और ता का मतलब होता है स्पेयर। इसमें एबिलिटी, ओरिजिनलिटी, एजिलिटी इन सबको डिमॉन्स्ट्रेट किया जाता है, जिसमें जितने भी डांसर्स हैं वो फेक फाइट सीक्वेंस को शो करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर और देखते हैं, स्टेट वाइज सारे देख लेते हैं। आंध्र प्रदेश का कौन कौन से फोक डांसेस हैं आंध्र प्रदेश के? भमाकल्पम, विलासिनी नाट्यम, गोबी, तप्पे तप्पेटा गुंधु, उरुमुला, ओट्टम थेडल, आंध्र नाट्यम, वीरा नाट्यम, चिरतला भजना, लंबाड़ी, छादी, डप्पू, धिमसा, कोलट्टम, बुट्टा बोम्मालता, घंटा मर्दाला। अब मैं प्रोनाउंस नहीं कर पा रही हूँ ठीक से तो माफ़ कीजिएगा, पर यही है जो भी है। आंध्र प्रदेश के सारे फोक डांसेस हैं। नेक्स्ट अरुणाचल प्रदेश के देखे जाएँ तो ये पोनुंग है, फिर सादिनुक्सो, पसीकोंकी, बारदोछम, बुइया, खम्पती, बुइया, पोपीर, इदु मिश्मी, वांचो, चालो और का फिफाई, ये सारे हैं अरुणाचल प्रदेश के फोक डांसेस। असम के देखें तो लिस्ट में कौन कौन है? बिहू है, बगुरुम्बा है, जिकिर्स है, काली गोपाल, गोवालिनी, भोरतल नृत्य, बिछुआ, नट पूजा, झुमु झुमुरा, होपजनाई, देवधानी, केनोए और तबाल चोंगली। बिहार के देखें तो ये हैं पनवड़िया, जाट जाटिन, फगुआ, समा चकवा, बखो बाखिन, जात्रा, विदेसिया, धम, डोमकच और पाइका, ये सारे डांस फॉर्म्स फोक डांसेस हैं बिहार के। गोवा के देखें तो बहुत सारी लिस्ट है और ये सारे रट के जाइएगा, सब इंपॉर्टेंट है। दुलपोड, मुसोल, शिगमो, मुसल खेल, दिवलियान नाच, देखनी, कुनबी गीत, धालो, तरंगमेल, धनगर, मोरुलो, फुगड़ी, अमोन, गोफ, दशावतार और तोनाई मेल, ये सारे हैं गोवा के। फिर गुजरात के देखें तो गरबा है, भवाई है, टिप्पणी, जुरियन, पधार डांस और डांडिया रास, ये सारे कहाँ के हैं? गुजरात के। हरियाणा के हैं खोरिया, घूमर, घुग्गा, खोरिया, दफ, रासलीला, छठी, गगौर, तीज डांस, सांग, धमाल, लूर और फाग। हिमाचल प्रदेश के देखें तो ये हैं झाली, नटी, महसू, धमन, चंबा, छड़ी, मंगेन, डांगी, राक्षस, थाली, किन्नौरी, झैंता, झोरा, छापेली और स्टिक डांस, ये सभी हैं हिमाचल प्रदेश के। झारखंड के हैं सोहराई, जाट जाटिन, कर्मा, हुंता, मुंडा, छऊ, सरहो, सरहुल, पाइका, डंगा, विदेशिया और संथाल झारखंड के हैं। कर्नाटका के हैं बायलत्ता, हुत्तार, करगा, वीरागेज, लांबी, यक्षगान, डोल्लू कुनीथा, सुग्गी कुनीथा और भूथा अर्धाने। फिर केरला के देखें तो यह है कुडियट्टम, ओपना, चा, चाकियार कूठू, पडियानी, थेय्यम, कईकोट्टिकली, थिदम्बू नृत्यम, ओट्टम थुल्लल, थिरियट्टम, थिरुवतिरकली और चवितु नदकम। फिर मध्य प्रदेश की बात करें, ये है जवारा, तेरताली, मटकी डांस, ग्रिदा डांस, चारकुला, सेला लड़की, मांझ, फूलपति डांस और सेला भदोनी डांस, ये सारे हैं एमपी के। महाराष्ट्र के हैं गफ्फा, लावनी, गौरीचा, लेजिम, कोली, तमाशा, मौनी, धनगरी गजा, नाकटा, पोवाड़ा और दही कला दशावतार। मणिपुर के डांस फॉर्म्स हैं थांगटा, राखल, नटराश, ढोल चोलम, महाराश और लाई हराओबा। मेघालय के देखें तो ये हैं बाला, काशदसुग, मिनसियम, नोंगक्रेम, लाहू, लाहो, बेहदिन खेलम। फिर मिजोरम के हैं चेराव, जांगतलम, चाइलम, चेरोकन, पखुपिला, सरलमकाई, खुअल्लम और खनतम। नागालैंड के डांस फॉर्म्स हैं नुरलिम, खाइवा, जेलियांग, अकोखी, चांगसांग बैम्बू डांस, मोन्यू आशो, खुपीलिली, चांगलो, रांगमा, मेलो फीता, रुख्यो शारू। ओडिशा के फोक डांस हैं रुकमर नाचा, पाइका, मुनारी, दिखाई, दलखाई डांस, बाघा नाचा, डंडा नाट, घुमुरा, गोटीपुआ और मेधा नाच, ये सारे हैं ओडिशा के। फिर पंजाब में हैं भांगड़ा, डफ, डंडाज, धमन, झूमर, जिंदुआ, गिद्दा, की, कीकली और मलवाई गिद्दा।
राजस्थान के हैं घूमर, घपल, झूमा, पनिहारी, झूलन लीला, सुईशिनी, भवाई, कालबेलिया, चारी, गणगौर, ये सारे राजस्थान के हैं। सिक्किम की बात करें तो ये सिंघी चाम, चूफाट, सिकमरी, याक चाम और ताशी यांगकू सिक्किम के डांस फॉर्म है। तमिलनाडु के हैं अब कुम्मी, कोलट्टम, ओइलट्टम, पाम्पुअट्टम, कवादी अट्टम, करकट्टम, पुलिअट्टम, बोम्मालट्टम, देवरट्टम, मईल अट्टम, पोइकल, कुथिराई अट्टम और थेरु कुथु। ये थोड़े आसान है तमिलनाडु के याद करने, अट्टम वाले सारे हैं। तेलंगाना के हैं पेरिनी, शिवतांडवम, गुसादी, लंबाड़ी, ओग्गू कथा, डप्पू डांस और थोलू बोम्मालता। त्रिपुरा के डांस फॉर्म है होजागिरी, मसक सुमानी, हाई हक डांस, गजन, झूम, लेबांग बुमानी, वांगला डांस, गरिया, मैमिता, बिझू डांस, पडीशा और चेराव डांस। चेराव भी त्रिपुरा का है। फिर उत्तराखंड में देखें गढ़वाली, कजारी, भूटिया सॉरी भोटिया, चोलिया, झोरा, बरदानाटी, छापेली, लांगवीर नृत्य, रमोला, पांडव नृत्य, ये सारे उत्तराखंड के हैं। उत्तर प्रदेश के हैं रासलीला, छापेली, नौटंकी, जयता, चरकुला, ख्याल, झोरा, कजरा और दादरा। जम्मू कश्मीर के हैं रऊफ, दमाली, कुद कुद डांडी नाच, मंदजस, डोगरी, हिकत, दुमहल, बचा नगमा, ये सारे हैं जम्मू कश्मीर के और ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, इनको याद रखिएगा। वेस्ट बंगाल के हैं जात्रा, धाली, मरासिया, पुरुलिया छऊ, कठी, अलकप, गंभीरा, ब्रिता, डोमनी, संथाली, कलिकापदी, कलिका पतादी, तूसा। छत्तीसगढ़ के देखें आगे, ये हैं गौर मारिया, वेदामती, गौड़ी, पंथी, कपालिक, डोगरी, राउत नाच, चंदैनी और नवरानी। ये सारे हो गए स्टेट के, सारे स्टेट्स के फोक डांसेस। अब आगे क्लासिकल और फोक डांस में डिफरेंस लास्ट में देख लेते हैं और इसके बाद हमारी वीडियो ये एंड हो जाएगी। क्लासिकल डांस में देखें तो इसका जो सोर्स है नाट्य शास्त्र देखने को मिलता है, जिसमें लास्य और तांडव ये दो फंडामेंटल पार्ट्स हैं क्लासिकल डांस के। इस तरह फोक डांस अगर हम देखें तो इसके लिए कुछ हमें सोर्स देखने को नहीं मिलता। ये जो डांस फॉर्म है ये क्रिएट किए गए हैं लोगों के द्वारा to reflect their life generally to the accompaniment of local music. ठीक है, क्लासिकल डांस से संबंधित है स्पिरिचुअलिटी, लेकिन वहीं फोक डांस देखते हैं हम तो ये या तो एग्रीकल्चरल हार्वेस्ट सेलिब्रेशन से संबंधित है या फिर सोशल गैदरिंग जैसे कि शादी वगैरह हो गई, इससे संबंधित है। स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड ये नहीं है। Classical dance is more difficult with strict टेक्निकल रिक्वायरमेंट, मतलब एग्जैक्टली बताया गया क्लासिकल डांस में किस तरह से मुद्राएं करनी हैं, किस तरह से स्टेप्स क्या-क्या होंगे, वो थोड़ा डिफिकल्ट है क्योंकि वो प्रॉपर तरीके से सीखना पड़ता है। वहीं फोक डांस अगर हम देखें तो ये इंजॉयबल है, लोगों की डे टू डे की लाइफ को दिखाता है, इंजॉय करते हुए लोग इसको परफॉर्म कर सकते हैं। लोकल लेजेंड्स पर ये बेस्ड है, मेनली कंसर्निंग ह्यूमन इंटरेक्शंस और द चेंजिंग सीजन्स। ठीक है, फिर नेक्स्ट देखिए classical dance are all about elegance and grace. देखा होगा आपने जब भी क्लासिकल डांस देखते होंगे तो बहुत एलिगेंसी दिखाते हैं, बहुत ग्रेस इनमें होता है। वहीं folk dances are all about vigour, passion and strength. Professionals और highly trained dancers who have studied their form for many years perform classical dances. Classical dance सिर्फ वही परफॉर्म करते हैं, कुछ प्रोमिनेंट डांसर्स होते हैं जिन्होंने बहुत सालों तक प्रैक्टिस की होती है, एकदम ट्रेन्ड डांसर होते हैं जिन्होंने सीखा होता है ये। वहीं अगर फोक डांसेस देखें तो ऑर्डिनरी लोग जो होते हैं वो इनको परफॉर्म करते हैं, इसमें डांसर्स प्रोफेशनल नहीं होते हैं। ठीक है, अब क्लासिकल डांस को देखें तो आठ क्लासिकल डांसेस हैं भारत में। कथक, सत्रिया, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, कथकली, मोहिनीअट्टम, मणिपुरी और ओडिशी। ये हमने ऊपर देख लिया है सबको डिटेल में। लेकिन हम देखें फोक डांसेस की तो in India there are about thirty different types of folk dances. Ghoomar Rajasthan का, कच्ची गौरी चारी राजस्थान का, कालबेलिया राजस्थान के कुछ पॉपुलर फोक डांसेस हैं। इसी तरह अलग अलग स्टेट के अलग अलग फोक डांसेस होते हैं। तो ये बहुत सारे हैं, क्लासिकल डांस सिर्फ आठ हैं। अब ये थोड़े से पीवाईक्यू हम देख लेते हैं। यहाँ पर वन लाइनर में है, who established an institution named Kalashram for imparting training in dance and associated discipline. तो ऊपर हमने देखा था कालाश्रम को पंडित बिरजू महाराज के द्वारा स्टेब्लिश किया गया था। Which art forms of Kerala is in UNESCO list of intangible cultural heritage of humanity? यह है Kutiyattam. Which is not recognised and intangible cultural heritage by UNESCO. Sitar वादन जो है इसे इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज में शामिल नहीं किया गया है। Panthi is a dance form, ये किस स्टेट का डांस फॉर्म है? पंथी ये छत्तीसगढ़ का है। अब यहाँ पर मैच करने हैं ये चीज़ों को, तो मैच ऑलरेडी है। मोहिनीअट्टम केरला का, यक्षगान कर्नाटका, गरबा गुजरात और कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है। Which puppet dance is which puppet dances is performed in Odisha? तो कंधेई नाम का पपेट डांस है जो ओडिशा में परफॉर्म किया जाता है। Which is the traditional theatre of Jammu Kashmir? यह है भांड पाथेर ट्रेडिशनल थिएटर है जम्मू कश्मीर का। The Karma dance is performed during the Karma Puja, the festival is celebrated in autumn season. और ये छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल में परफॉर्म किया जाता है। कर्मा का मतलब क्या होता है? फेट, है ना, कर्म। During which festival the Nongkrem dance is performed by the Khasi tribe? Khasi tribe के द्वारा नोंगक्रेम डांस को वांगला फेस्टिवल के दौरान परफॉर्म किया जाता है। एनुअली होता है ये डांस फेस्टिवल नवंबर में। Which is the traditional theatre form of Haryana? यह है स्वांग, हरियाणा का ट्रेडिशनल थिएटर है। इसे S W A N G या फिर एस वी ए एन जी दोनों ही रूपों में लिखा जाता है। ये folk popular folk dance theatre है राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और मालवा रीजन ऑफ मध्य प्रदेश में। और ये लास्ट क्वेश्चन था हमारे आज के इस वीडियो का, और इसी के साथ फाइनली ये इस वीडियो का होता है एंड। आई होप पसंद आई हो आप लोगों को। ये पीडीएफ चाहते हैं तो आप पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं उसके लिए। मिलते हैं नेक्स्ट में किसी और टॉपिक के साथ। Thank you so much.